इनारगेनी किमिस्ट्री को स्ट्रॉंग करने के लिए जिन टॉपिक्स के हमें खास तोर वे जुरूरत होती है वो हैं बॉन्ड नेंथ, बॉन्ड एमर्जी और रियक्टिविटी क्लास 11, क्लास 12, दौनों ही क्लासिस की किमिस्ट्री को स्ट्रॉंग करने के लिए हमें इनकी इन्फर्मेशन मालूम होना ज़रूरी है देखिए सब कुछ जान लेना ही ज़रूरी नहीं होता, उसे अपलाई किस तरह से किया जाता है, ये भी बहुत माइने रखता है किताबों में सारे चीज़ें लिखी हैं, लेकिन लिखी लिखाई चीज़ें आपके लिए कितना helpful हो सकती हैं, ये आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूँ तो ज़रूरी है कि आप इस बात को अच्छे से समझें कि वो क्या-क्या factor हैं जो इने affect करते हैं और किस तरह से आप इनको apply कर सकते हैं और क्या-क्या important question आपके सामने आ सकते हैं यहाँ पर मैं यह भी कहूंगा कि competitive examinations में जो short cuts हमें चाहिए हम उसके बारे में भी यहाँ बात करेंगे चाहिए NEET का paper हो चाहिए JE का paper हो वहाँ पर भी किन short cuts की आपको ज़रूर पड़ेगी इसके बारे में सीखने की कोशिश करेंगे सबसे पहले हम सीखेंगे bond land आखे bond land का मीनिक क्या परता है जैसा कि हम अच्छे से जानते हैं force of attraction between two atoms इसे chemical bond कहा जाता है bond chemical bond not the James bond chemical bond the force of attraction between two atom is called as bond अब इन दो atom के nucleus के बीच की distance जिसे inter nuclear distance कहा जाएगा इस inter nuclear distance को bond length कहा जाता है so length of the bond is called as bond length maximum terminology उनके meaning उनके नाम के अंदर ही available होता है यह याद रखने की कुछ short cuts है जैसे कहा गया bond length यानि length of the bond is called as bond length remember so inter nuclear distance between two atom इसे bond length कहा जाएगा bond length को affect करने वाले factor कौन से रहेंगे सबसे पहले हमें size के factor पर ध्यान देना होगा now size का meaning हम समझ सकते है size size of atom so you can understand अगर atom का size छोटा होगा तो यह एक दूसरे के नजदीक होगे और bond length कम होगी अगर atom का size बड़ा होगा एक दूसरे से दूर होगे और bond length जदा होगी तो मैं कह सकता हूँ size is directly proportional to bond length जितना बड़ा size उतनी जदा bond length अगर हमसे पूछा जाए HF HCL कहां bond length जदा होगी तो hydrogen same है fluorine chlorine बड़ा size chlorine का तो यहां जवाब automatically आ जाएगा कि कहां पर bond length जदा होगी तो इस तरह से size के बारे में देखा हमने सबसे पहले आपको हमेशा size का factor ही apply करना चाहिए अगर size का factor apply नहीं हो रहा suppose दोनों atoms same है आप size के factor को apply नहीं कर पा रहे तो हमें अगली चीज ध्याद देनी है जिसे multiplicity कहा जलता है now multiplicity का meaning है number of bonds between two atoms दो atom के बीच में कितने bond बने हुए है इसे multiplicity कहा जाता है suppose मैं कहता हूँ carbon carbon double bond carbon यहां हमें बताना है किसकी bond length जादा है अब देखेंगा मैंने शुरू से कहा कि factor जान लेना sufficient नहीं है उन्हें कि sequence में apply किया जाए यह बात माइने रखती है अगर आप size के factor को यहां apply करने की कोशिश करो करी नहीं सकते क्योंकि दौनों के दौनों similar element है size का factor apply नहीं होका तो अब बात करेंगे multiplicity की यहां atoms के बीच में single bond यहां है double bond तो हम कहेंगे जहां number of bonds ज्यादा है अच्छा अभी मैंने बताया था bond का meaning क्या होता है force of attraction यहां पर force of attraction ज्यादा है अगर force of attraction ज्यादा होगा तो atom नजदीक होंगे और bond length कम होगी तो अब हम क्या generalization निकाल सकते हैं more the number of bonds between two atoms smaller will be the bond length तो यहां पर हम कहेंगे double bond length smaller होगी as compared to single bond length तो हम generalization को ऐसे कहेंगे जितने ज्यादा number of bond होंगे उतनी bond length कम रहेगी आपको तुरंत याद हो जाएगा size का factor होगया, multiplicity का factor यह होगया अगला factor है number of loan pairs number of loan pairs जितने ज्यादा होगे उतना loan pair, bond pair, repulsion ज्यादा होगा और loan pair, bond pair, repulsion ज्यादा होगा तो bond length ज्यादा होगे for example यह समझे a, b, a, loan pair, b अब आप से पुछेंगे बताएं किसकी bond length ज्यादा है तो size का factor not applicable क्योंकि दोनों एटम दोनों केस में सेव है multiplicity again not applicable क्योंकि single bond single bond तो अब चलेंगे हम loan pair पे जितने ज्यादा loan pair, loan pair, bond pair आपस में एक दूसरे को repel करते हैं chemistry की यह basic सी बात है जिसे valence shell electron pair repulsion कहा जाता है एक दूसरे को repel करेंगे repel करने के वज़े से bond length ज्यादा हो जाएगी तो हम कहेंगे second case में bond length ज्यादा है जितने ज्यादा loan pair होगी उतनी ज्यादा bond length होगी इस बात को यहाँ पर समझ पाएगे और अब क्या पाएगे तो ऐसे हम bond length के बारे में कुछ बातें यहाँ से सीफ आएगे अब कुछ particular questions आपको अच्छे से clear होने चाहिए जिसे आपसे पुछे nitrogen, oxygen, invasive bond length किसकी ज्यादा है क्यों है यह clear होना चाहिए यह तीनों के तीनों एक्जामपल आपको बहुत अच्छे से याद रहें जब आप किसी भी examination में appear होते हैं general trend तो आप हर जगे apply कर सकते हैं हर case में लेकिन कुछ specific बात है आप इन तीनों case में multiplicity यहाँ पर जादा है जहां number of bond जादा होते हैं bond length कब होती है fluorine में number of loan pair बहुत जादा है जहां loan pair जादा होते हैं bond length जादा होती हैं तो हमारे जगाद बुझाएगा n2 की bond length सबसे कम फिर O2 और फिर F2 और अगर reason पूछें so reason clear है आपके पास because of higher multiplicity यहाँ सबसे जादा है यहाँ और कम यहाँ सबसे कम ना और number of loan pair fluorine के case में जादा है जैसा कि हम देख पाएं इस तरह से यह एक example आपको याद होना चाहिए अब साथ के साथ अगर आपसे पूछें alkyne alkyne यहाँ पर bond length में arrange करना है alkyne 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 तो जवाब आपके पास है alkyne में single bond alkyne में double bond alkyne में triple bond तो सबसे जादा bond length किसकी हुई बताएं जादा जहाँ पर number of bond जादा होगी उसकी bond length कम होगी तो सबसे कम bond length कहां हो जाएगी alkyne के अंदर यह यहाँ पर जवाब रहेगा अब आपके लिए simple सा question देता हूँ important mark रखना यह आपको आना चाहिए कि आपको बताना है F2 और CL2 इन में से किसकी bond length जादा है targeted question यह आपको आना चाहिए और अगर मैं कहूँ alkyl fluoride alkyl chloride यहाँ bond length किसकी जादा है तो इस फुरे topic में से यह कुछ selected question आपको बहुत अच्छे से याद होने चाहिए यह दो मैंने बता है यह दो आप solve करें अगर हो सके तो इनके जवाब comment section में आप लिखें उससे confirm करें otherwise यह आपको अपने notebook में जरूर लिखके रख ले लिखें अब देखिए हमने bond length के topic को समझ लिया now सारे कहते हैं कि बच्चों को hard work करना चाहिए smart enough to give you success in the little efforts smart work क्या होगा वो अब मैं आपको बता हूँ bond length हमने पढ़ ली bond energy पढ़ने की हमें जरूरत नहीं है reactivity भी नहीं क्योंकि यह automatically solve होता जाएगा कैसे solve होगा bond length अगर ज़्यादा होगी bond weak होगा और अगर bond weak होगा तो bond energy कम होगी जल्दी से तूट जाएगा और अगर जल्दी से तूट जाएगा तो reactivity जादा होगी reactivity इसी बेदर depend करती है जितनी आसानी से bond तूटेगा उतना जाद रियक्टियर होगा तो ध्यान से higher is the bond length lower is the bond energy higher is the reactivity तो हमाई बताएगी इस बात को याद रखना कि अगर मैं कहता हूँ bond length it is inversely proportional to bond energy and it is directly proportional to reactivity ये बताएगी चीज़ आप अपने exam के लिए याद रखो चाहें आप class 11th में appear हो रहे हैं चाहें 12th में ये general inorganic chemistry के short cuts है जो आपको बहुत अच्छे से आने चाहिए ये आप धान रखें आपको होना चाहिए अब मैं आपको कुछ questions देके छोड़ता हूँ आपके बास इनको solve करने का पूरा समय है और जब आपसे solve हो जाए तो comment section में जवाब लिक के बताएं ताकि हमें मालूम पड़े ये आपके सब तक achieve कर पाएं आपको इन बताएगे order के हिसाफ से arrange करना है HF, HCL, HBR, HI in the order of acidic strength इन में से कौन जादा acidic होगा acidic वही जादा होगा जो आसानी से proton देगा यहीं जो आसानी से तूट जाएगा वही strong acid होगा ध्यान रखीगा आपको जवाब देना है इनके case में reactivity का क्या order है कौन most reactive कौन least reactive यह आपको जवाब देना है आपका अग्रा जवाब यह होना चाहिए F2 और CL2 इनमें से ज़ादा reactive कौन है किस वज़े से है यह जवाब आपको देना है तो यह तीन question मैंने आपको homework के लिए दिये हैं इनको अच्छे से try कीजिए देखे कैसे इन 12-13 minute के अंदर ही हमने तीन inorganic के most important topic जो reactivity, strength, stability, acidic nature बगेरा के बारे में बताते हैं उन्हें हमने कितना ज़दी solve कर लिया ऐसी ही यहां एक और चीज एक कर दूँ HF, HCA, HBR, HI, Thermal Stability के order में अरेंज करना है Thermal Stability का मतलब है Heat करेंगे कौन आसानी से तूटेगा वो less stable जो मुश्किल से तूटेगा वो more stable सीदिसी बात है और इसी तहर से इनको acidic strength के साथ-साथ reducing strength में भी अरेंज करने की कोशिश करेंगे तो बच्चों इस तरह से गागर में सागर भरने वाली बात है कि minimum में maximum आपको करना है smart तयारी आपकी होनी चाहिए अगर आप तयारी करने के लिए साथ हैं तो हम तयारी करवाने के लिए साथ हैं आप आगे एक कदम बढ़िए दस कदम आपके पास आएंगे लेकिन जरूरत है आप जो बताया गया काम जो होमवर्क उसे बहुत अच्छे से करें उसके जवाब दें और मुझे पूरी अमीद है कि आप अपने success के aim को जरूर अचीव कर पाएंगे अमीद ही नहीं पूरा बिश्वास है जो मेरे अंदर भी होना चाहिए और आपके अंदर भी होना चाहिए इस बात को ध्यान रखें तो देखते रहे हमारा ये चैनल जहां हम जल्दी ही और भी कई वीडियो रेक्ट्चर इसी तरह से आपकी हेल्प के लिए अपलोड करने वाले हैं Have a nice day, good day, good bye